जनपत चंदौली से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है जहां सैद राजा थाना क्षेत्र के अंतरगत स्थित नेशनल इंटर कालेज में फीस के मामले पर भयान कर लूट मची हुई है वहीं मामले पर गाजियन की शिकायत पर विद्यालय प्रांगन पहुँचे सपा के पूर्ट सपा विधायकवर आश्ट्रिय सचव मनूट सिंध डव्यू ने विद्यालय प्रशासन के मनमाने रिवें और वितहाशा फीस विद्धी पर जमकर मुखर हुते हुए कहा कि विद् दर्शन को बाध्य होगी। विद्धो की उक्त विद्यालय द्वारा मनमाने फीस की वसुली का यह दूसरा मामला सामने आया है। पिछली बार भी सपा निता मनूट सिंध डव्यू ने विद्यालय प्रशासन के खिलाफ मुखर होते हुए इतलिये गए फीस को वापस कराय था। गुरुबार को भी ग्राजियनों की लिखित शिकायत के पश्चात विद्यालय प्रांगन पहुँचे तो फीस की लिस्ट देख हत्प्रव रह गए और विद्यालय प्रबंधन के समक्ष सकल्डीहा इंटर कालेज की फीस लिस्ट पेश करते हुए कहा कि यह विद्या इंटर कालेज में आया थे क्या मामला है देखिए मैं पिछले साल नेशनल इंटर कॉलेज पार आया था पिछले साल भी यहां पर नौस एक हजार बारा सो रुपया तक यह लोग पैसा लेने का काम किये थे मैं यहां पर आया मालुम पड़ा मैं डिवायस को भी बुलाया थ करा और पिछले बार यहां का पैसा मैं वापस कर वाने का काम किया और मैंने Θ español के अभिवा significant करीशाभा पुछ में बश्राव मने वापस करते हैं पुछ बाद में मैं 27 लेना हुआ है तो फिर लोग लेने का काम किये थे लेकिन उस पुखता शबूत नहीं मिलने के कारण मैं भी चुप हो गया इस ताल फिर एडमिशन सुरू हुआ करोना काल खतम नहीं हुआ है सरकार लंबी लंबी बातें कर रही है मैं यह मदद कर रहा हूं यहां पर आने के बाद मालूम हुआ कि सव रुपया फारम के नाम पर लिया जा रहा है सव रुपया यहा यहां पर 9 के बच्चों से 233 रुपया लिया जा रहा है और यहां पर 9 के बच्चों को से 900 रुपया लिया जा रहा है और यहां पर 1100 रुपया लेने के काम हो रहा है वैसे ही आप चलिए 12 के बच्चों से वहां पर 772 रुपया ले रहे हैं और यहां पर साथे तेरा सोर पहले ने का काम कर रहे हैं यह लूट मची है और मैं आप लोगों के माध्यम से चाह रहा हूँ कि अब बाद जिला प्रसासन को मालूम हो सरकार को मालूम हो और यहाँ पर करवाई होने का काम हो अगर नहीं होता है तो सो मुहार को समाजवादी पाल्टी इस कॉलेज पर धर्णा पर बैठने का काम करेगी